Hello guys, welcome to my channel. देखिए गाइस, आज कितना अच्छा मौसम है, बारिश होने वाली है, शाम का टाइम है और ऐसे में अगर चाय के साथ कुछ Crunchy सा, कुछ चटपटा सा, कुछ अच्छा सा मिल जाए खाने के लिए तो फिर कहना ही क्या है। आ, आज मैं आपको Bread Roll बना के दिखाऊंगी। इसके लिए हम लोग आलू के साथ साथ हमने थोड़ी सी यहाँ पे सब्जियों को भी लिया हुआ है, इसकी भी हम स्टफिंग करेंगे और इसमें हम थोड़ा सा Dry fruit भी डालेंगे जिससे ये और भी टेस्टी बनेगा। आप प्लीज़ पूरा वीडियो देखिए। चलिए बनाते हैं।
Bread Roll बनाने के लिए गैस यहाँ मैंने चार उबले हुए आलू ले लिए हैं मीडियम साइज़ के। इनको हम अच्छे से मैश कर लेंगे। आलू के साथ ही गैस यहाँ पर हम थोड़ी सब्जियाँ भी ले रहे हैं। यहाँ मैंने गाजर, गोभी और मटर ये थोड़ी बराबर क्वांटिटी में ले लिया है। गाजर को और गोभी को हम कट कर लेंगे। एक मीडियम साइज़ प्याज ले ली है, थोड़ी हरी धनिया और दो हरी मिर्ची ले ली है। अब आप देखिए इसी तरह से आप भी ले लें। आप चाहें तो इसमें कोई और सब्ज़ी भी ऐड कर सकते हैं जो आप इसमें डालना चाहें। गाइस हम Bread Roll के स्टफिंग की टेम्परिंग हम पंचफोरन से करेंगे। पंचफोरन में मेथी दाना, राई, सौंफ, जीरा और मंगरेला ली जाती है। इनको आप वन फोर्थ स्पून ले लें पांचों को। यहाँ पे हम थोड़े Dry fruit भी यूज़ कर रहे हैं। एक बड़ा चम्मच हमने कटी हुई गरी ले ली है, दो बड़ा चम्मच हमने मूंगफली के दाने कच्चे ले लिए हैं, एक बड़ा चम्मच हमने किशमिश ले ली है, एक इंच के टुकड़े को हमने अदरक को उसको कट कर लिया है, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ले लिया है, एक बड़ा चम्मच हमने धनिया पाउडर ले लिया है। और गाइस यहाँ पे मैं काली मिर्च और बड़ी इलायची, करीब आठ दस काली मिर्च के दाने हैं, एक बड़ी इलायची, इसको हमने थोड़ा सा अच्छे से इसको कूट लिया खल में, इसको भी हम यूज़ करेंगे। और यहाँ मैंने आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर ले लिया। यहाँ पे हमने एक पैकेट फ्रेश ब्रेड ले ली है। सबसे पहले हम गैस जला देंगे, फिर हम उसके ऊपर कढ़ाई रख देंगे। जब ये ऑयल गर्म हो जाए अच्छे से, फिर हम इसमें तड़का लगाएंगे। इसके लिए मैंने दो तेज़पत्ते डाल दिए और हमारा जो पंच फोरन था, मेथी, सौंफ, जीरा, अजवाइन और राई के दाने, इसे हम डाल देंगे। अच्छे से इसकी टेम्परिंग हो जाए, फिर हम इसमें प्याज डाल देंगे कटी हुई। प्याज डालने के बाद गैस आप गैस की फ्लेम थोड़ा कम कर दें जिससे ये जले नहीं। अब हम इसमें जो हमारी अदरक कटी हुई है उसको डाल देंगे और इसके साथ ही हम इसमें मूंगफली के दाने डाल देंगे। अब आप इसको थोड़ा सा चला लें, अच्छे से स्टर कर लें इसको, और इसके बाद हम इसमें हमारी जो सब्जियां हैं वो डालेंगे। ये देखिए हमने गोभी डाल दी और इसके साथ ही हमने जो हमने गाजर काट करके रखी है ये डाल दी है और इसके साथ ही हमने मटर के दाने डाल दिए। अब इनका कलर कितना प्यारा लग रहा है, फ्राई कलर सा हो गया ये। अब आप इसको अच्छा से चला लें। अब इसमें गाइस हम नमक डालेंगे और जो नमक डालेंगे आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए। करीब एक चम्मच मैं यहाँ पर डाल रही हूँ।
अब इसे नमक डालने से होगा क्या, ये हमारी सब्जियां थोड़े अच्छे से कुक हो जाएंगी, बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना हमें। अब आप इसको अच्छा सा स्टर करके आप इसे ढक दें। आप देखिए इसमें स्टीम बनने लगी है। तो करीब एक मिनट हम इसे इस तरह से पकाएंगे। बीच में एक बार हम ज़रूर चला लेंगे, नहीं तो सब्जियां हमारी जल जाएंगी। अब आप इस तरह से बीच में इसको सभी सब्जियों को साइड कर दें और बीच में थोड़ी सी स्पेस बना लें जिसमें हम मसाले डालेंगे। अब यहाँ पे गाइस मैंने ये धनिया पत का पाउडर डाल दिया है और जो हमने गरम मसाला बनाया था वो डाल दिया और हमने लाल मिर्च का पाउडर डाल दिया है। अब इसमें हम थोड़ी सी हरी मिर्च जो हमने कट करके रखी है वो भी डाल देंगे। आप ये देख लो, आप जैसा इसको स्पाइसी रखना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग आप इसमें मसाले डालें। और हमने और कोई बाहर का कोई मसाला यूज़ नहीं किया है, बस ये हमें बस यही मसाले इसमें लेने हैं, तभी इसका असली टेस्ट आएगा। अब आप इसको अच्छे से इस तरह से आप चला लें जिससे ये जले नहीं। अब हम इसमें हमारी गरी जो कटी हुई है और किशमिश जो है ये डालेंगे। गरी और किशमिश आप ध्यान रखना बिल्कुल लास्ट में डालना, जैसे मैंने इसमें बनाया है बिल्कुल उसी प्रोसेस से आप बनाएं। अब इसके बाद हम इसमें लास्ट में आलू डाल देंगे जिसे हमें हमने मैश करके रखा था। अब इन सभी को आप अच्छे से मिक्स करते जाएं और इसे आप इस तरह से, जिससे कि सारे मसाले और सब सब्जियां खूब अच्छे से मिक्स हो जाएं। जब अच्छे से मसाले सब मिक्स हो जाएं फिर हम इसमें लास्ट में धनिया पत्ता डालेंगे और इसे 10 सेकंड आप थोड़ा सा और इस तरह से चला लें। अब इसे गैस बंद कर देंगे। गाइस देखिए इसकी इतनी अच्छी खुशबू आ रही है, बहुत अच्छे लग रहा है ये। हमारा ये बहुत अच्छा भरता रेडी हुआ है। हम किसी एक पॉट में निकाल के इसे रख देंगे, फिर हम इसे आगे बनाएंगे। आ, ये ब्रेड में जो एक साइड आपने देखा होगा थोड़ी सी हार्ड होती है तो उसे हम निकाल देंगे। इसके लिए देखिए हमने जो इस तरह से आप निकाल दें और चारों साइड नहीं निकालेंगे हम, नहीं तो हमारी ब्रेड बहुत छोटी हो जाएगी। ब्रेड की साइड जो हम निकाल रहे हैं इसको हम फेंकेंगे नहीं, इससे हम ब्रेड क्रम्स बना सकते हैं। आप भी ऐसे ही बना लें। देखिए गाइस ये अब तैयार हो गई हैं। गाइस ब्रेड को सॉफ्ट करने के लिए इसे आप साफ़ पानी ले लें बाउल में और इस तरह से चारों तरफ से ब्रेड को इसमें डिप करके और इस तरह से एक्स्ट्रा पानी निकाल दें दबा के। अब देखिए इसमें हमने स्टफिंग डाल दी है और ये हम बहुत अच्छे से इसे इसको बंद करेंगे। आप इस तरह से बंद कर लें और दोनों उंगलियों से और हथेली से इस तरह से घुमाते हुए हम इसे प्रेस करके अच्छे से इसको शेप दे देंगे। अब इसी तरह से देखिए फिर मैं आपको एक बार दिखाती हूँ, आप ऐसे ही करना। अब इसे हम बीच में इसकी स्टफिंग रख के और ब्रेड हमें सीधी ही रखी है मैंने, आप इस तरह से हम इसे रोल करेंगे। इसी तरह से हम सारी जो भी हमें ब्रेड है इसको हम स्टफ़ करके एक शेप हम इसको बना लेंगे। देखिएगा इसमें मैंने ये सारी रेडी कर ली हैं और ये जो स्टफिंग हमारी है इससे मैं और बनाऊंगी, थोड़ी ब्रेड और चाहिए मुझे। गाइस अब मैं आपसे एक अपनी बहुत अच्छी ट्रिक जो है मेरी Bread Roll बनाने की उसको मैं शेयर कर रही हूँ।
इस तरह से आप सूजी ले लें और उसमें हम इसको Bread Roll को अच्छे से कोट करेंगे। आप इसको आप कोट कर दें, फिर थोड़े हल्के हाथ से इसको आप प्रेस करके आप इसे एक साइड रख दें। इसी तरह से हम सभी पे कोट कर देंगे। देखिए गाइस, जिससे होगा क्या कि जो इसका मॉइस्चर है वो एब्जॉर्ब हो जाएगा, जिससे ये इसका जो हम इसको फ्राई करेंगे तो बहुत ही Crunchy बनेंगे, इनका टेक्सचर बहुत अच्छा आएगा, देखने में लुक वाइज ये बहुत अच्छे लगेंगे। इस तरह से सूजी से कोट करने से ये ऑयल भी कम एब्जॉर्ब करते हैं। आप बना के देखना, आपको ज़रूर अच्छे लगेंगे। गाइस अब हम इनको फ्रिज में रख देंगे आधे घंटे के लिए सेट होने के लिए। आधे घंटे बाद हमने गाइस देखिए गैस जला दी थी और हमने इसमें कढ़ाई रख दी है। इसमें हमने रिफाइंड ऑयल डाल दिया है। हमें इनको डीप फ्राई करना है, इसलिए आप थोड़ा ज़्यादा ही ऑयल यूज़ करें। और गैस को हमने फ्लेम को तेज़ कर दी। गाइस जब खूब अच्छे से हमारा ऑयल गर्म हो जाए तब हम इसमें अपने कटलेट को डाल देंगे। आ, कभी भी ठंडे ऑयल में आप ना डालें, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा ऑयल एब्जॉर्ब कर लेंगे। अब तेज़ फ्लेम पे हमने इसको डाला है तो देखिए कितने अच्छे से ये फ्राई हो रहे हैं। आप इस तरह से स्टार्ट में इनको बहुत ज़्यादा ना छेड़ें। अब करीब दस से बीस सेकंड बाद आप इसको टर्न कर दें। इस तरह से स्टर करते रहें, इनको घुमाते हुए हम इनको फ्राई करेंगे। देखिए यहाँ पर तो कैमरा फास्ट है इसलिए आपको जल्दी दिख रहा है, लेकिन इसमें थोड़ा टाइम लगेगा। देखिए कितने अच्छे गोल्डन ब्राउन ये सिके हैं। देखिए गाइस इसमें हमने स्टफिंग को भी थोड़ा सा फ्राई किया है, उसे रेडी किया, बहुत अच्छे मसाले यूज़ किए हैं। आप ऐसे ही बना के देखना, बहुत अच्छे लगते हैं। इसमें जो सब्जियां यूज़ की हैं, जो हमने इसमें ड्राई फ्रूट यूज़ किया है, प्लस जो इस तरह से हमने जो इसमें सूजी लगा करके इस इसका जो ये क्रिस्पी और ज़्यादा हो गए हैं, ये भी बहुत यूनिक तरीका है। आप ज़रूर ऐसे ट्राई करें, आपको बहुत अच्छे लगेंगे और ज़रूर पसंद आएंगे। अब देखिए हमारा ये बैच हो गया है। गाइस यहाँ पे फ्लेम हमें तेज़ रखनी थी और बाद में हमें उसे मीडियम कर देनी थी। इसी तरह से आप इसको सेक लें। फिर हम इसमें अपने Bread Roll को डाल देंगे। अब देखिए गाइस इसको भी सेम उसी प्रोसेस से हमें फ्राई करना है। पहले स्टार्ट में हमें फ्लेम को तेज़ रखना है, फिर थोड़ा मीडियम कर देना है और इसको गोल्डन ब्राउन होने तक हमें इसे फ्राई कर लेना है। जब भी Bread Roll बनाते हैं तो इसकी इतनी अच्छी खुशबू आती है, बहुत बढ़िया लगते हैं ये देखने में भी और खाने में भी। अब देखिए ये भी बैच हमारा रेडी हो गया है। इतनी स्टफिंग में गाइस हमारे करीब ट्वेंटी Bread Roll रेडी हुए हैं। सबको एक साथ फ्राई ना करें आप, जब जितने आपको सर्व करने हैं उतने आप फ्राई कर लें। देखिए बिल्कुल रेडी हैं टोमेटो सॉस के साथ सर्व करने के लिए। गाइस देखिए मैं आपको इसकी क्रंचीनेस दिखाती हूँ। बहुत ही यम्मी, बहुत ही Crunchy बने हैं। आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेयर करना ना भूलें। Bell icon को आप ज़रूर प्रेस करें जिससे मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। Thank you.